जये महाकाली भक्ति जनू, आज मैं आपको बताऊंगी कि भगवान को प्याज और लहसुन का भोग क्यों नहीं लगाते हैं। बास समुद्र मन्थन के वक्ति की हैं। समुद्र मन्थन से जब अम्रत निकला था, तो अम्रत पीने के लिए देवताओं और राक्षसों में छीना जप्ति होने लगी। अम्रत पाठे बाठे मोहिनी की रूप में भगवान विशनु भी उस राक्षस को नहीं पहचान पाए। और उसे भी अम्रत पाण करवा दिया। मगर सूर्य देव और चंद्र देव ने ततकाल ही उस राक्षस को पहचान लिया। और मोहिनी रूप में अम्रत बाढ़ रहे भगवान विश्णु को राक्षस की इस चाल के बारे में बताया भगवान विश्णु ने सुदर्शन चक्र से उस राक्षस का सेर धड़ से अलग कर दिया सेर कटते ही अम्रत की कुछ बूंदे उस राक्षस की मुह से रक्त के साथ नीचे जमीन पर गिर गई जिनसे प्याच और लहसन की उत्पत्ती हुई अम्रत से पैदा होने की कारण प्याच और लहसन को रोगनाशक और जीवन्दायनी माना जाता है परन्तु राक्षसी रक्त के मिश्रण के कारण इसमें राक्षसी गुणों का समावेश हो गया है ये उत्तेजना क्रोध, हिंसा, अशान्ती वापाप में ब्रदी करने वाले माने जाते हैं इसलिए ब्रत के खाने में या फिर भगवान के भोग में प्याच और लहसन का प्रियोग नहीं किया जाता है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद